नमस्कार कबर दिन भर में आपका स्वागत है मैं हूँ श्यवेंद शुक्ला इस बुलेटिंग के बाद हम से आईए नज़र डालने हैं दिन भर की खबरों पर नमस्कार कबर दिन भर में आपका स्वागत है मैं हूँ श्यवेंद शुक्ला अखिल भारती हैसन बनर जी फुटबॉल टूनामेंट के इस बावन में फुटबॉल महाकुम्ब में अब रोमांच बिलकुल चर्मूतकर्श पर पहुँच रहा है पांच में दिन सेमी फाइनल म मैच में दूसरा मैच जो खेला गया उसमें खेल की बिलकुल हाइट तक पहुँच चुका था दिरसल इस पूरे 90 मिनिट के खेल में दोनों टीम में बराबरी पर रही उसके बाद पैनल्री शूट आउट भी किया गया जिसमें दोनों ने 5-5 गोल दा गे लेकिन इसके यूथ फुटबॉल क्लब हल्दवानी और डियाफे बालाखाट के बीच में खेला गया इस रोमाचक मैच में भी यूथ फुटबॉल क्लब हल्दवानी ने एक शूनिस सही जी तरच की इसके बाद दूसरा मैच तो मानो इस खेल के चर्मूत कर्ष पर पहुँच गया और लोग सांस रोग कर सके इनको देखते रहें आर्मी हैदरवाद जो की विगतवर्स की चैंपियन थी और उसका मुकाबला सिटी फुटबॉल क्लब गोंदिया महराष्टे से हुआ आर्मी हैदरवाद ने ये मैच चैंपांस से जीता और अब फाइनल मुकाबला यूथ फुटबॉल क्लब हल्दवानी और आर्मी हैदरवाद के बीच में देखने को मिलेगा करके महतीती के तोर पर अधिवक्ता संग अध्यक्ष एडवोकेट राजियंदर शर्मा और अधिवक्ता घर्ण भी मौजूद रहे हैं 52 एसन बेनर जी फुटवल टूनामेंट का ये पांचमा दिन है आज दो सेमी फाइनल मैच खेले गए हैं पहला सेमी फाइनल मैच जुगवा वो यूथ फुटवाल किलब हल्दवानी वर्सिश डी एफे बाला घाट मद्दब्रदेस के बीच में खेला गया जिसमें एक जीरो से हल्दवानी ने बिजेत होकर फाइनल में प्रिवेस कर लिया है दूसरा सेमी फाइनल मैच अभी प्रारंभ किया गया है दूसरा सेमी फाइनल मैच बिजेत वर्सिश की जो विजेता टीम रही है हमारी आर्मी हैधराबाद उसका सिटी फुटवाल किलब गोंधिया महराष्ट के बीच में खेला जा रहा है इस मैच से जो टीम जीतेगी वो फाइनल एपर वेस करेगी नमस्कार कवर दिन भर में आपको स्वागत है मैं हूँ शिवेंद्र शुगला सटेई में चात्रावास के अधीक्षिका पर एक शक्स द्वारा लगातार आरोप लगाये जा रहे हैं और मामला काफी तूल पकड़ चुका है कवरतल अभे के सटेई बालिक चात्रावास के अधीक्षिका पर एक स्टेशनर के दुकानदार द्वारा आरोप लगाये गए हैं जो आडियो वायरल हुआ है उसमें ये बात सामने आई है कि अधीक्षिका लगातार दुकानदार को उसका वुक्तान करने के लिए टाल दिया रही थी इस मामले में पीड़ी दुकानदार ने कहा है कि अगर उसे नयाय नहीं मिला तो वो केंद्री राजी मंत्री के सामने ही आत्मत दाह कर लेगा मेरी जानकारी में अभी संग्यान में ये मामला आया जब आया तो मैंने उसको बुलवाया था और बुलवा कर जिला सिक्षा अधिकारी को मैंने बुला है वो उनके ही विवाक के अंतरगत का छात्रा वास है कि सबसे पहले तो उसको तत्काल जो अधीक्षक है निलंबन होना चाहिए और ऐसे प्रक्रण अगर आपके सामने है तो 420 का मुकदमा भी दर्ज होना चाहिए हाँ अभी तक होगा दबाओ लेकिन अब अधिकारी दबाओ मुक्त है और नियाए आम आदमी को गरीब आदमी को दिलाने का मेरा अधिकार है मेरा हक है उसको अधिकार के साथ उसका हक उसको मिलना चाहिए और उसको नियाए मिलेगा वही टीपीसी ने भी इस पूरे मामले की जाज के निर्देश दे दिये हैं और उनका कहना है कि जैसे ही आज पूरी होती है इस पर कारवाई की जाएगी? इस संबन्द का एक पत्र मुझे कल प्राप्त हुआ है इसके पहले भी जो शिकायत आई थी उस संबन्द में मैं जाच करवा रहा हूँ जो भी दोसी होगा उस पर जो है दिदवत नीमा अंशार कारवाई की जाएगी इसमें किसी प्रकार की कोई लापरवाई नहीं बढ़ता पर जैङा कि अइसमें से कली निर देश दे दिये हैं और च्री हमारा दल समंध में . श्वीत आज करवा लेता हूं भी जो अपके दौरा जोह बताया जा रहा है इस सभी मित आफी दोस पाया जैता है तो। निश्चित तोरके कारवाई करुआ नमस्कार कवर दिन भर में आपका स्वागत है मैं हूँ शिवेंद शुगला संत्र रविदास जियंती धूम धाम से मनाई गई महोवारूट परिस्तित अनुसुची जाती जुन जाती वालक छात्रवास से एक शोभायात्रा निकाली गई जिसमें ढूल नगालों के साथ कुछ नरत्य की टोलियां भी चल रही थी जिसमें युवा नरत्य करते नजर आ रहे थे और उसके बाए शहर के चक्कर लगाते हुई मेला ग्राउन पर ये शोभायात्रा संपन होई पड़ी संख्या में संत्र अविदास की इस शोभायात्रा के अवसर पर लोग मौजूद रहे हैं सभी को मैं धन्वाद देना चाहता हूं सभी को बढ़ाई देना चाहता हूं शपलकारी क तन्तों की रैली से हर समाज के अंदर एक लुँँः मैसे जाता है कि संतों ने हर समय उस शेत्र में काम किया कि हर समाज हिंदूod醬 act के यह अलग try पाज़िघ लसके ने वी सुप्ति इनकात सेंपने पैसरी है ने आपका स्वागत है मैं हूँ competitions एक दिन पहले चंदला के पूर्व विधायक आढ़ी पृजापदी द्वाराhock वार्ग्रेस सेनक्ष्ण में रेत खनन की बात उठाई गई थी और उन्होंने एक ग्यापन भी सौपा था उनका गह रहा था कि कॉंग्रेस द्वारा रेत खनन किया जा रहा है चंग्राच शेत्र में रेत के अवैद उत्खनन के मामले में कॉंग्रेस पर आरोप लगा जाने पर विधायक आलोक शत्रवेदी ने कहा कि जो चोर होता है वही सबसे आदा हल्ला मचाता है उन्होंने पुरानी फिल्म का जिक्र करते हुए कहा कि चोर मचाय शोर और यही वज़े है कि आड़ी प्रजापती जब विधायक थे तब उन्होंने उस शेत्र में रेत का अवैद उत्खनन कराया था और अब भी उनके बेटे द्वारा यही काम चंदला शेत्र में कराय ज है आप जले जाएए वहां पता लगा लीजिए कई जगे पर यह स्वयम इनके पूर्व के संरक्षन आपने नाम सुना होगा एक रुद्र पटेल का नाम वो कहां कहां कैसी जगे काम कर रहे हैं आप पता लगा लीजिए वो काम कर रहे हैं और जो यह संलिप्तिता कॉंग्र तो ये तत्थ प्रमाण सामने लाके बताएं, कि कॉंग्रेस विदायकों की ये संलिप्तता है तो भाई इनके आरोप मानने को तैयारू। सिंडीकेट सिंडीकेट तो बनता है ठेकेदारों का सिंडीकेट तो बनता है उनका व्यवसाईयों का सिंडीकेट विधायकों का नहीं बनता है और सिंडीकेट ये भाजपा में चलता रहा होगा कॉंग्रेस के जमाने में नहीं चलता है इस मामले में कॉंग्रेस को विदित है जैसे माननी आड़ी प्रजापती जी ने अपना विरोध दर्ज किया है तो हम लोगों ने अवैद उत्खननन बंद कराया है अवैद उत्खननन उनके ही चालू थे उन्होंने अपनी सरकार के टाइम पर भी जाकर वहां पर धरने प्रदरसन वहां पर करते रहे उस वह हम यहां पर उनके बेटे द्वारा अवैद उत्खननन कराया जाता रहा हम लोग भी प्रसासन से मांग करेंगे किसी प्रकार का वैद उत्खननन में ही हो नमस्कार खबर दिन भर में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ शुबम सौनिय और आप देख रहे हैं पैप्टिक टाइम न्यूज खबर दिन भर के इस बुलेटिन नों चलिए आपको खबर दिखाते हैं च्छतरपुर सहर के रजक समाज के एकाई के द्वारा एक क चतरपुर के जला सचेव राम खेलवान स्रीवास वाउनिय जलात द्यक्ष सुंदरलाल स्रीवास के तत्वाधान में बड़े ही हरसुलास के साथ संति शुरूमणी गाड़गे महराज की मुर्ती पर तिलक मालेयर पढ़कर दीपर जुलित कर संति शुरूमणी गाड़गे समाज के दौरा किये जाते रहे हैं वह अब परिवर्तित होकर साथ मई यानि अच्छा तृतिया में किये जाएंगे सम्मेलन नगर पालिका में आयुद किया जाएगा वहीं इस पूरे सम्मेलन की विवाय पंजियन की तारीख भी 20 अप्रेल 2019 तक की रखी गई है नमस्कार खबर दिन बर में आपका स्वागत है इस बुलेटिन में अब तक की बड़ी खबर को देखेंगे चतरपुर में आज से एक अंतर राष्ट्रिय कॉन्फरेंस शुरू हो गई है चतरपुर के स्री कृष्णा यूनिवर्सटी में ये कॉन्फरेंस शुरू हुई है जिसमें देश और दुनिया के कई जाने माने विद्वान विभिन विश्यों पर चर्चा कर रहे हैं इस कॉन्फरेंस का विश्य है परियावरणिये चुनोतियों से कैसे निप्टा जाए खासतोर पर बुंदेलिखंड की परिस्तिती और वायो डाइवर्सिटी इशूज पर ये पूरी कॉन्फरेंस आयोजित की गई है जिसमें गाओं की संस्कृति भारत की प्राचीन संस्क कानों ने अपनी राय रखी इस पहले पहले दिन की इस कॉन्फरेंस में कलेक्टर मोहित बुंदस हमेरपूर सांसाथ पुस्पेंद्र सिंग चंदेल सहत कई विद्वान पहुंचें आज जो विश्विद्याले चकरबुर में यह जो इस समय जो सबसे नितांत आवस्च जो बात है कि अर्यावरण के विगड़ रहे संतुलंद को लेकर के पूरा देश और दुनिया चिंतित थे उसको लेकर के आज यहां पर कॉंफरेंस है उसे पूरे देश और दुनिया के बड़े विद्वान लोग यहां पर एकत्रित हुए हैं बहुती सभी अपने सब्येट के एक्सपर्ट्स यहां पर हैं तो मैं समझता हूँ बुंदेल खंड के लिए नहीं पूरे देश के लिए बहुत कोई फूटफूल निकल के आएगा सामने से मेरा मनना यह था कि जो हमलों का जो प्रहंपरागब ग्यान के साथ में हमारे हाँ तक्षिशला और नालंदा चीजें थी उसको दुनिया में ले जाकर के लोगों ने अपना रंगा बजाने का काम किया होगा लोगों ने लेकिन हमारा जो देश का जो ग्यान है हम लोग विश्व गुरू थे तो आज का जो जो यह चर्चा थी यह कृस्णा विश्व द्याला इस बात के लिए बढ़ा रहा है उसका कारण है जो ग्लोबल वार्मिंग की जो बात पूरी दुनिया में जो चल रही है वह बहुत बड़ा उसका कारण है जो डिफोरेस्टेशन हो रहा है उस पर रोग लगनी चाहिए और इसके लिए जब तक देश का किसान और आम नागरिक कदम नहीं तब तक यह काम पूरा होने की संभावना वैसे नहीं हो सकती है सरकार जो काम कर रही है बहुत स्रेश्ट काम कर रही है जिस इस तर पर सरकार ने काम किया है वो उसका जीता जाकता नमोना भी लहबात का कुम्ब है वहाँ पर पांच साड़े पांच करोर लोग एक दिन में उसके डूपकी लगाते हैं सुबह बो फ्रेस ओने जाते हैं दिन में चार बार उनको सोचाले की आव compr सकता है कहीं पर उनको इस्तान करना है कहीं कप्ले दोने है आप लहाँ देख सकते हैं पूरे कुम्ब मैदान में मेला मिदानstep में एक मक्षी और एक मच्छए आपको न लोगों से मिला पूरी दुनिया के प्रतिती वहाँ पर थे वहां के पर्यावरन के एकसपर्स हैं वह वहाँ पर थे और इस बात को देख करके अचंबित थे कि रिवर बैट पर साड़े पांच करण लोगों को मैनेज करना उनका भोजन बनना उनका रहना उनका नहाना किस प्रकार से हो सकता हूंने का निश्चित रूप से वर्ल के लिए भबला मडल है तो मैं समझता हूं जो जो खेती की आप में जो सूखे की जो बात किये ब्रक्षों का कटान रुखे तो बीजेपी गवर्मेंट ने वर्तमान में आप में देखा पूरी दुनिया को लेट किया है पुषपेंद्र गौतम और ब्रजेंद्र सिंग गौतम ने इस पूरी कॉनफरेंस का आयोजन किया है और इस आयोजन में दो दिनों तक देश और दुनिया के कई विद्वान यहां पहुचेंगे सर हम बुंदिलखन में रेते हैं और बुंदिलखन गाओं से जोड कर बना हुआ है चुकि हम ग्रामीड का पलायन हो रहा है सहर की और सहर में आकर के भी हम वापस ग्रामीड परिवेश को अपना रहे हैं उसको दिखाने के लिए हमारे बिश्विद्याले के फाइनेट डिपार्टमेंट के सुडेंट और फैकलिटी ने चले गाउं की और कॉंसेप्ट जो महामहिम राज्यपाल महोदय जी की एक्षा रहती है उस तरज पे हमने अपने उनवर्सिटी में बच्चों को गाउं के बारे में और गाउं की थीम से परचित कराने के लिए इस प्रकार के प्रदर्सनी कायोजन की है अचली बुंदिलखंड बहुत ही सूखा प्रोहविच जिला और छेत्र रहा है हमेशा से ही बुंदिलखंड में पानी का बड़ा संकट रहा है और पर्यावर्णी जो तनाव और पर्यावर्ण में जो परिवर्तन हुए हैं उसमें कहीं न कहीं हमारे बुंदिलखंड की करस बिश्विद्याले है तो हम अपने बिश्विद्याले के माध्यम से पर्यावरण के छेत्र में एक जागुकता लाना चाहते हैं और पर्यावरण में कैसे सुधार लाए जाएं इस दिसा में हम काम करना चाहते हैं जिसके लिए हमने देश विदेश से वा भारत देश के विव लगभग नौ राज्यों के और चार देशों के लोग यहां पर पधारे हुए हैं अपने अपने विचार प्रसुद करें एक तो वहां पर अपने अपने अनभाह साज़ा करेंगे और उनके अनभाहों के अधार पर हम उनसे क्या गेन प्राप्त कर सकते हैं वो हम देखेंगे इंटरनाशनल सेमिनार है जिस पर इन्वार्मेंटल चालेंजेस के उपर डिसकेशन होना है और काफी लोग आये हैं जो कि अपने इंपुट्स यहां देंगे बैसिकली बायो डैवर्स्टी लॉस और रांड उसके उपर डिसकेशन होगा और उनका यूमन्स पर इंपक्ट उसके उपर बात होगी तो मेरा सबसे मैंने यागरे में जया कि अगर कुछ इंप्लिमेंटेबल पॉइंट्स ने कलके आते हैं जो लोकल रेलेवेंस की हो तो हमें एक सेशन को भी बताएं तो हम उस तरीके से अपने एक्जेक्यूशन को शेप परें बुंदिल खंड का भी पिछडा चेत्र है ऐसे में ये सेविनार कितना कारगर साबित होगा काफी कारगर साबित होगा क्योंकि हमाने आप एक वाटर इशू का प्रॉडलम हमेशा रहा है और वो एंवार्मेंटल एंगल से जुड़ कि आएंगे जिससे हमें भी हमारा भी ज्यान बढ़ेगा और हम उसको पुरा इंप्लिमेंटिशन प्रसेश में लेक्या होगा है इस कारकरम के दोरान स्कूल के डैरेक्टर संजीब नकरिया ने सभी अवी भाबकों का अभार जताया और स्कूल के द्वारा की जा रही सेक्चुलिंग कातिविधियों की भी अवी भाबकों को जनकाली दी कुछ है ही नहीं मतलब सलस्ता का हेड़ा है या सलस्ता की जान हमारी अवाग जोरदार में जाहूंगा जोरदा तालिया हमारे अवागों के लिए जितका नरंतर सही हो कि सलस्ता को मिलता आया है और इनी की प्रेणना स्वरू जो बच्चे हर शेत्र में अपनी प्रतिभा के द्वारा सहस्था का शेत्र का शेहर का नाम रोशन करते हैं हब सब को गर्वान्वित करते हैं निश्टत से वो प्रेणना घर से मिलती है हम सब उसको निखारते हैं और आगे बढ़ाते हैं दोरान शहर के ने गर्मान नाग्रिक भी यहां मौझूद रहें नमस्कार कवर दिन भर में आपका स्वागत है मैं हूँ शिर्वेंदर शुक्ला इन दिनों चदरपूर जिले में पिछले तीन चार दिनों से सटेई की छात्रावास के अधिक शिका का मुद्दा करमाया हुआ है इस मामले में केंदरी मंत्री के संरक्षन की बात भी सामने आई है वहीं दुकानदार से बाचीत का आडियो भी लगादार वाहरल हो रहा है इस बीच में केंदरी मंत्री जब भारती अंता पार्टी के कारिकर में शामिल होने आए उनसे बातचीत की गई तो उन्होंने साफ तोर पर इन आरोपों को नकार दिया कि उनका किसी के उपर भी संडक्षन है और उन्होंने इन बातों को साफ तोर पर नकार दिया वहीं दूसरी ओर डीपीसी ने सटेश जाकर इस मामले की चांच की हाला कि वार्डन ने इस मामले में अभी फिलहाल कुछ भी बोलने से इंकार कर दिया उन्होंने हवाला दिया कि उनका बेटा अस्पदार में भड़ती है इस वज़े से भी अभी कुछ भी नहीं बोल पा रह दिखे लेंडेन व्यक्तिकत मामला होता है और मैं इस तरह के मामलों में किसी को कोई संडेक्टरन नहीं देता हूँ इस समझ में मैंने SP महदाई से भी बोला हुगा है और उनको लिखके भी दिया हुगा है कि इसकी निस्पक्षता पूरवाक जांच होना चाहिए और दोसी व्यक्तियों के पूरत करवाई होना चाहिए मैं नहीं चाहता कि नहीं तैका कभी किसी को समरेक्ना देने का काम किया है कि लिए किया है और ना थो मैंने एक फोन कभी स्बड़ी को किया है इसके यह देएकर गणनों ठोसी bois कि वह जिसके साथ उन्या होता है उसको दूर्ज मिलना चाहिए और मैंने उस दिन उससे बना था कि च में पुल्स के बाद जाना चाहिए और मैंने समध दिन भर में आपको स्वागत है मैं हूँ शिवेंद्री शुक्ला एक शिक्षक की आद में होने वाला अकिल भारती एसन्वेनरजी फुटबॉल टूनामेंट रगवार को संपत हो गया इस टूनामेंट में गदवर्श की विजेता आर्मी हैदरबाद ने एक बार फिर से ट्र चना सिंग सहित्य अन्यगर्मान अतिथी मौके पर उपस्तित थे विजेता टीम को 31,000 रुपए की नगद राशी दी गई तो ही विजेता टीम को 21,000 रुपए और ट्रॉफी से नवाजा गया इसके अलावा खिलारियों को भी सम्मानित किया गया और दलभे की शादिन तक चलने वाले इस बावन में अकिलबार्ती एसन बेनर्जी टूनामेंट में लगातार फुटबॉल का रोमांच देखने को मिला और वाहर से आई हुई टीमों ने जबरदस्त खेल का प्रदर्शन कर दर्शकों को लुपाया फाइनल में इसको देखने के लिए बड़ी संख् कि और दुबारा शुरू कराया और मैं देख रही हूं कि देखिए इतने सारे संसाधन होने के बावजूर टीवी है और भी बहुत सारी चीज़ें लेकिन फिर भी आप देखिए कि कि इस खेल को देखने आते हैं और बहुत उत्सा है लोगों में और निश्यत है कि इसको भ भविता बढ़ाने के प्रयास लगातार जा रही है और जिसको नगरपालिका ने टेक ओवर करके जिस सांधार तरीके से भव्य तरीके ते इसको आगे संचालित किया है मैं तो नगरपालिकाव को भी बदाई देना चाहता हूं और अपने शतरपुर वासियों को भी बदाई देना चाहता हूं कि कम से कम ये क्रम नहीं तूटने दिया और ये क्रम निनंतर जारी है जिसका लाब खेल प्रेमियों को मिलता है शतरपुर नगर की जद्दा को मिल है और बाहर से अनने वाले खिलाने को जाएगी और एक खुशकवरी और कि आस्वासन समीति का मैं सदस्विसली आस्वासन खाली नी जाएगा उंदेल खंड में छतरपुर की पहचान एक अपना वेसे श्रिस्तान के कारण बन गई है और एसेन बनर जी के द्वारा प्रतियोक्ता का काईकम आप छतरपुर में ब्रहत रूप ले चुका है जहां पर इसको राष्टी स्थर की जो टीम में वहां पर आने लगी है वो छतरपुर की जनता में भी इस खेल के प्रती कि इतना उसाह रहता है वह हमने देखा कि आज फाइनल मेच के दोरान जिससे उसाह के साथ में खेलाणियों के साथ भावनात्मा गुरूप से लोग डुड़ हुए थे मैं इस परंपरा को बनाये रखने के लिए नगरपाली का और यहां के खेल प्रेमी उन सभी वरिष्ट खेलाणियों का अभिनन दन करना चाहता हूँ उंगी धन्वात कर देना चाहता हूँ कि जरोंने इस परंपरा को जो ने 않고 बनाने का बनाये रखा है जिले भर की कबरें लगातार हर घंटे देखने के लिए बने रही है इस बुलेटिन में फिला लेता ही नमस्कार